दोस्तो गिद अक्सर हमारे आसपास रहना पसंद करते हैं और गिद हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है क्योंकि गिद हमारे आसपास मौझूद गंदगी को साप करते रहते हैं दोस्तो सन 1980 में ही सिर्फ हमारे भारत में सफेद पूंच वाले गिद्धों की जंजंख्या करीब 800 लाग से भी जिदा हुआ करती थी लेकिन सन 2016 तक ये सिर्फ 40,000 के करीब ही रह गी है दोस्तो आसमान को अपने होशले के दम पर नापने वाले गिद्ध के बारे में आज हम आपको कुछ ऐसी अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग बाते बताने वाले हैं जो साइधी आपने आज से पहले कहीं सुने होंगे तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एकड़म लाश्ट तक जरूर देखना दोस्तो क्या आपको पता है कि गिद्ध आसमान में सबसे जिदा उचाई भरने वाला सिकारी पक्ची है या करीब 37,000 फिर तक की उचाई पर उड़ सकता है फैक्ट नमबr 2 दोस्तो गिद्ध अक्सर मरे हुए जानवरों का मांस खाता है इसके लिए या उस मरे हुए जानवर के उपर खाड़ा हो जाता है क्यूंकि वा मांस सड़ गया होता है इसे वजह से गिद्ध के पैर में गंदगी लग जाते है जिससे उसके बीमार होने के छांस बढ़ जाते हैं लेकिन वह अपने Papel प्रेसाब करता है जिसकी वजह से वह प्रेसाब उसको बीमारी से दूर रखता है क्योंकि दोस्तों के पिसाब में आम लपाए जाता है जो इसको बीमारी वाले कितानव से बचाता है दोस्तों गिद्ध की सबसे बड़ी प्रजाती अफरीका में मौझूद है इस प्रजाती का नाम लैपेड फैस्ट वल्चर है इस प्रजाती के लंबाई करीब करीब नमर 4 दोस्तों क्या आपको बता है कि गिद्ध का वजन करीब 10 किलोगराम तक होता है फैक नमर 5 दोस्तों क्या आपको बता है कि हमारे भारत में जेदा तर वाइट-ब्लैक वर्चल प्रजाती के गिद्ध पाए जाते हैं यह देखने में हलका काला और बूरा होता है ज इसके गर्दन बहुत ही पतली होती है. Fact no.7 दोस्तों क्या आपको बता है कि गिद्य की जो नजर होती है, वह बहुत ही तेज होती है। इसी वज़ा से वे अपने सिकारी को आसमान से भी देख लेते हैं और उस पर तूर पड़ते हैं. Fact no.8 दोस्तों क्या आपको बता है कि गिद अपने भोजन की तलास में कई सो किलुमेटर की यात्रा भी ताय कर लेते हैं तो दोस्तों ये थे गिद के बारे में कुछ अमेजिंग एंड इंट्रेस्टिंग जानकारियां दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न वोले फिर मिलते कैसी रोमांचक इन फॉर्म नेशन के साथा तक के लिए